Hello guys, welcome to current affairs fund दोस्तों आप से भी को बता दू The Indian Express और जी हिंदुस्तान यहाँ पर एक news आई है इसमें कहा गया है कि around 9.79 lakhs back end post in central government departments as on March 1, 2021 तो यह 20 जुलाई को जो है एक update दिया गया जिसमें कहा गया है कि 1 मार्ज 2021 को अगर हम बात करें तो लगबग 10 लाग के असपास में number of positions हैं वो back end है central government में तो इनको mission mode में government भरेगी यह आप यहाँ पर देख सकते हैं यह आपका जो है जी हिंदुस्तान इस news paper में यह वाली heading यहाँ पर आई है तो यह जो mission mode में भरती होगी यह आने वाले time पर जो है आपको अलग-लग format में इसमें सबसे ज़ादा जो है वो ssc का जो department है उसमें है ठीक है कुछ vacancies आपको जो है group d something उसमें देखने को मिलेंगी तो यह overall है तो सरकार ने बद्दवार को लोकस्वा में सूचना की कि 1 March 2021 की इस्तथी के हिसाब से अगर हम बात करें तो जो कें सरकार के विवाग है इसमें लगबग 10 लाग position है वो रिक्त है ठीक है जबकि कुल सुईकरत पदों की संक्या इतने लाग है तो आप देख सकते हो कि कितनी बड़ी numbers जो है वो यहाँ पर है तो यह information लोकस्वा में दी गई है that is why मैं आपके साथ यहाँ पर share कर रहा हूँ क्योंकि यह एक बड़ा development है और अगर अलग-अलग department में जो हैं vacancies खाली हैं तो उनको आने वाले time पर बरा भी जाएगा ठीक है तो जैसे आप यहाँ पर इस article में देख सकते हैं कि according to the annual report of pay research unit of the department of expenditure there were near about 40 lakh something sanction posed under the barris ministries ठीक है बट जो अभी यहाँ पर आकड़े कहा जा रहे हैं वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ठीक है तो थोड़ा सा यह update अच्छा है तो motivate रहे है और अपनी examination की तारी करते रहे है क्योंकि आज नहीं तो कल notification जरूर आएगा और जो preparation चोड़ देगा गैस उसका loss होगा ठीक है तो regular moment पर अपनी तारी करिए और गैस जिन लोग का भी ongoing exam है उनके लिए मैं बता दू कि current affairs के लिए आप current affairs funda की pdf को follow कर सकते है हम हर एक month wise जो है वो pdf आपको बताते है आप यहाँ पान information देख सकते है तो क्या होता है कि month में जो 500 best mcqs होते हैं वो आपको मिलते हैं daily mcqs मिलते हैं और weekly आपको mcqs मिलते हैं तो यह सारी file a to z आपको current affairs के platform पर जो current affairs funda का mobile application है उस पर मिलेगी और आपका जो banking and financial awareness है यह file भी हम लोग upload करते हैं और साप में जो sectional test है quizzes हैं वो भी आपको यहाँ पार देखने को मिलेगी तो आप में बहुत कुछ है प्रेक्टिस करने के लिए तो आप इसका फायदा उठाएं और अपनी त्यारी अच्छी करें ठीक है तो link में description में निजी दे रहो so that आप इसको opt कर पाएं Thank you guys